Hello guys, welcome to philosophical study. सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे हैं और आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से चल रहे होंगे। तो गाइज आज हम लोग Assam SET Exam की आंसर को देखेंगे जो 13th मार्च एग्ज़ाम हुआ था, और ये हमारा पार्ट टू है। अगर आप लोगों ने पार्ट वन को नहीं देखा है तो अभी जाओ इस चैनल में जाकर देख लो। पार्ट वन में हम लोग लगभग ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट करे थे और इस सेशन में हम लोगों का कोशिश है कि और बाकी जो रिमेनिंग पोर्शंस रह गए थे उन सभी को कंप्लीट करवाऊँ। उम्मीद है ये सेशन आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। Following the statements are true and false, find out the correct answer from the codes given below. तो निम्न में जो स्टेटमेंट्स दिया हुआ है वो कुछ ट्रू है और कुछ फॉल्स है। तो ये हम लोगों को बताना होगा कि कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, राइट। तो देखो, Plato believes in an ideal states, ये तो बिल्कुल सही है। प्लेटो के लिए तो आइडियल स्टेट ही सब कुछ है, तो ऑप्शन ए हमारा ट्रू है। तो देखो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, ए बी और सी। अब दूसरा ऑप्शन को देखते हैं, ऑप्शन बी। देखो, Rawls believes in dialectical materialism, ये गलत है। ये रॉल्स ने बिलीव्स नहीं किया है, ये कार्ल मार्क्स और हेगल ने बिलीव्स किया है, राइट। तो ऑप्शन बी तो गलत है। तो देखो ए और सी रह गए। अब देखो, Hobbes, Locke and Rousseau entertain social contract theory, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। तो ऑप्शन सी हमारा ट्रू है। तो देखो ट्रू, फॉल्स और ट्रू, तो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन सी, राइट। अब option D, Bernard Williams speaks of distributive justice, ये फॉल्स हो जाएगा, राइट। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ स्टेटमेंट्स ट्रू दिया है और कुछ स्टेटमेंट्स फॉल्स भी दिया हुआ है। तो इनमें से कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है ये हम लोगों को बताना होगा। तो देखो A, truth table is not a decision procedure, क्या ये स्टेटमेंट्स सत्य है या फिर मिथ्या है? ये तो बिल्कुल फॉल्स है, राइट। तो ए फॉल्स। देखो दो ऑप्शन है, ए और बी। और देखो D, A implies B, A therefore B, it is an argument form, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। ये वैलिड आर्गुमेंट फॉर्म है। ये रूल्स ऑफ इन्फरेंस के जो मोडस पोनेंस रूल्स है, M P rules, P implies Q, P therefore Q, वही है यहाँ पर दिया हुआ है, right. A implies B, A therefore B, तो ये तो बिल्कुल सही है। तो देखो A false and D true, तो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन बी, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। और बाकी जो दो ऑप्शन रह गए थे उनको एक बार देख लेते हैं। तो देखो modern interpretation of square of opposition of proposition admits only contrary and contradictory relations, ये तो बिल्कुल सही है।
और देखो arguments are unlimited but argument forms are limited, ये गलत हो जाएगा, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखो according to Plato ideas are the essence of all things, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। तो ए ट्रू। तो देखो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, ए बी और डी। अब देखो option B Descartes believes in factitious ideas, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। तो देखो दो ऑप्शन रह गए, ए और डी। अब देखो option C Leibniz adheres to the view that some of our ideas are innate, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये लाइबनिज ने नहीं कहा है, ये डेकार्ट्स ने कहा है, राइट। और लाइबनिज ने क्या कहा था? All ideas are innate, correct. तो ऑप्शन सी हमारा गलत हो जाएगा। तो देखो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन ए, राइट। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो D according to Locke no ideas are innate, ये तो बिल्कुल सही है, गॉट इट। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखो Mimamsakas think that Vedas are पौरुषेय, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। मीमांसकगण ने तो वेद को पौरुषेय माना है, ये ऑप्शन ए ट्रू है। अब देखो option B Sabar wrote a commentary on Nyayasutra, ये गलत है। न्यायसूत्र का कमेंटेटरी किसने लिखा है? वात्स्यायन ने लिखा है, राइट। तो ऑप्शन बी गलत हो जाएगा। तो देखो ए ट्रू और बी फॉल्स, तो देखो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन बी, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखो Charvaka philosophy is known as Bhuta Chaitanyavada, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। और देखो Bhartrihari is the propounder of शब्द विवर्तवाद, ये गलत हो जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये एसर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये social and political philosophy Indian से पूछे गए हैं। तो देखो punishment is the special duty of king according to Dandaniti, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। अब देखो रीजन क्या बोला है कि a king upholds dharma by punishing the guilty, ये भी सही है। तो देखो ऑप्शन बी एसर्शन और रीजनिंग इज ट्रू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो फ्रेंड्स ये भी एसर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन दिया गया है। तो देखो एसर्शन में क्या बोला है कि it is better to die while performing swadharma, ये भगवत गीता के अकॉर्डिंग ये बिल्कुल सही है। इसका अर्थ है ये बेहतर है कि आप स्वधर्म को पालन करते हुए मर जाना, तो स्वधर्म ये पालन करना ही होगा, तो ये एसर्शन ट्रू है। और रीजन में क्या बोला है कि one's own dharma is the best to follow, ये भी सही है, राइट। यहाँ पर भी स्वधर्म की बात हो रही है।
तो असर्शन और रीजनिंग ये दोनों ही ट्रू है, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखो, Buddhism says that when I see another person being tortured I should offer myself to go through the torture in his or her place. ये मुझे लगता है कि ये ट्रू ही होगा, but I am not sure, ठीक है। तो और रीज़न में क्या बोला है कि compassion means Karuna demands sacrifice of oneself for others, ये भी सही है। तो इसका जो रीज़न है वो भी करेक्ट है। तो option A assertion is true and reason is true and the reason is the correct explanation of assertion, right. तो ऑप्शन ए ही होगा। आप लोग थोड़ा इसको एक बार चेक कर लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स ये असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये प्लेटो से पूछे गए हैं। तो असर्शन में क्या बोला है कि Plato denies the view that knowledge is perception, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। आप देखो रीजन में क्या बोला है कि परसेप्शन यील्ड्स कॉन्ट्राडिक्टरी इम्प्रेशन, ये भी सही है। तो both assertion and reasoning is correct and the reasoning is the correct explanation of assertion, right. और आप लोग ये बताओ कि किसने कहा है कि नॉलेज इज़ परसेप्शन, तो इसको कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट करके बताना कि नॉलेज इज़ परसेप्शन ये किसने बोला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is not acceptable to deep ecological movements. तो डीप इकोलॉजिकल मूवमेंट्स में कौन सा एक्सेप्टेबल नहीं है ये आप लोगों को बताना होगा। तो देखो option A deep ecology is the outcome of anthropocentrism, option B deep ecology is a form of non anthropocentrism, option C deep ecology is based on self realization, या फिर option D deep ecology helps one to reveal oneness with the rest. तो फ्रेंड्स डीप इकोलॉजी मूवमेंट्स में एंथ्रोपोसेंट्रिज्म ये तो बिल्कुल नहीं आएगा, राइट। एंथ्रोपोसेंट्रिज्म का अर्थ है ये ह्यूमन सेंट्रिक व्यू है, राइट। तो देखो option A deep ecology is the outcome of anthropocentrism, ये ऑप्शन गलत है डीप इकोलॉजिकल मूवमेंट्स के अकॉर्डिंग, राइट। तो अब एंथ्रोपोसेंट्रिज्म क्या है, बायोसेंट्रिज्म क्या है, वो सारे हम लोग बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स ट्रू है और कुछ स्टेटमेंट्स फॉल्स दिया हुआ है, तो आप लोगों को बताना होगा कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सा फॉल्स है। तो देखो deep ecology is a form of anthropocentrism, ये तो गलत है, राइट। तो ए फॉल्स हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में ही किया। अब देखो land ethic of Leopold contains water, soil, animals, trees etcetera, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। लैंड एथिक्स का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ और सिर्फ लैंड के बारे में ही बात करेगा, राइट। अब देखो biocentrism asserts that all biotic communities are equal, तो ये बिल्कुल सही है। तो देखो option B false true true, और लास्ट में देखो option D environmental ethics seeks environmental justice based on equal value, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। तो देखो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पर देखो, तो देखो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म क्या है कि anthropocentrism is the view और belief that human beings are superior to all other organism, right. तो ये बेसिकली फोकसेस ऑन ह्यूमंस के बारे में बात करेगा। और देखो consider humans beings the most important, right. और देखो बायोसेंट्रिज्म क्या है कि biocentrism places greater importance on living components of the environment, और ये फोकसेस किसके ऊपर करेगा, ये ऑल लिविंग थिंग्स के ऊपर करेगा, राइट। और ये कंसीडर करता है कि बायोटिक फैक्टर्स इम्पोर्टेंट, राइट। अब यहाँ पर इकोसेंट्रिज्म को भी एक बार पढ़ लेते हैं। तो ecocentrism is a perspective that place importance on the ecosystem as a whole, right. और ये फोकस किसके ऊपर करेगा, इकोसिस्टम एज ए होल। और यहाँ पर किसको इम्पोर्टेंस देगा, ये biotic and abiotic factors are important. तो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म में ओनली ह्यूमन बींग्स को फोकसेस करता है, इम्पोर्टेंस है। और बायोसेंट्रिज्म में तो बायोटिक फैक्टर्स इम्पोर्टेंट है, और इकोसेंट्रिज्म में बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर दोनों ही इम्पोर्टेंट है, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Quine's two dogmas of empiricism goes against the following pair of philosophers. तो क्वाइन का जो टू डॉगमास ऑफ एम्पिरिसिज्म था, ये निम्नलिखित में से कौन सा फिलोसोफर के अगेंस्ट गए हैं? तो देखो option A Carnap and Wittgenstein, option B Kant and Frege, option C Carnap and Kripke, या फिर option D Kant and Carnap. तो फ्रेंड्स क्वाइंस का जो टू डॉगमास ऑफ एम्पिरिसिज्म था वो कार्नेप के अगेंस्ट गए थे, राइट। और ये कार्नेप के साथ साथ कांट के अगेंस्ट भी गए थे। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स ट्रू दिया है और कुछ स्टेटमेंट्स फॉल्स दिया हुआ है। तो निम्नलिखित में से कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है ये बताना होगा। तो चलिए देखते हैं। तो देखो Moore made a distinction between M predicate and P predicate, क्या ये स्टेटमेंट सही है या फिर गलत? तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये मूर ने डिस्टिंक्शन नहीं किया था, ये स्ट्रॉसन ने डिस्टिंक्शन किया था, राइट। अब देखो option B, Frege is a famous for his distinction of sense and reference, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। अब देखो option C, Strawson believes in the distinction between reversionary and descriptive metaphysics, ये भी बिल्कुल सही है, राइट। तो देखो A false, B true and C true. तो देखो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। अब Russell relies on ordinary language in order to defend common sense belief, ये तो बिल्कुल गलत है, राइट। और ये किसने कहा है ये आप लोगों को कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बताना होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी कुछ स्टेटमेंट्स सत्य दिया है और कुछ स्टेटमेंट्स मिथ्या दिया हुआ है। तो निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सत्य है और कौन सा मिथ्या है, तो चलिए देखते हैं। तो देखो option A, Immanuel Kant accepts moral universalisability, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। तो ए ऑप्शन ट्रू है। अब देखो option D, eudaimonism promotes welfare और happiness as the ultimate goal of life, ये भी स्टेटमेंट सही है, राइट। तो ऑप्शन ए ट्रू है और ऑप्शन डी ट्रू है, तो कौन सा है, तो देखो ऑप्शन सी में है, राइट। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बी और सी क्या है उसको एक बार देख लेते हैं। तो देखो moral principles should be understood on the basis of the cultural context of the person says cultural relativism, ये भी सही है। और ऑप्शन सी, देखो you slap me once I shall slap you twice in return is the inner principle of the retributive theory of punishment, ये भी सही है, राइट। तो ये सारे स्टेटमेंट्स सही दिया हुआ है, करेक्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैच द लिस्ट पूछा गया है। तो लिस्ट वन में है सर्वोदय, रेडिकल ह्यूमनिज्म, प्रैक्टिकल वेदांत और इंटीग्रल ह्यूमनिज्म। और लिस्ट टू में है दीनदयाल उपाध्याय, विवेकानंद, एम एन रॉय और एम के गांधी। तो सर्वोदय ये किसने दिया है, ये एम के गांधी ने दिया है, राइट। तो ए को फोर से मिला तो देखो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन बी, राइट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। आप देखो रेडिकल ह्यूमनिज्म ये किसने दिया है, ये एम एन रॉय ने दिया है, राइट। और देखो प्रैक्टिकल वेदांत तो ये तो विवेकानंद ने दिया है, और इंटीग्रल ह्यूमनिज्म ये दीनदयाल उपाध्याय हो जाएगा, करेक्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स ये एसर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो एसर्शन में बोला है कि in inductive argument the conclusion is probable, ये तो बिल्कुल सही है, राइट। इंडक्टिव आर्गुमेंट में कंक्लूजन ये प्रोबेबल है। और रीजन में क्या बोला है, the conclusion of an inductive argument does not overlap its premises, ये भी सही है। तो इंडक्टिव आर्गुमेंट में क्या होता है, कुछ पर्टिकुलर प्रोपोजिशन से जनरल प्रोपोजिशन तक जाते हैं, राइट। तो ये प्रोबेबल ही तो है और ये ओवरलैप भी नहीं करता, राइट। तो देखो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखो assertion and reason are true and reason is also true about us. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The substance of the political philosophy of Marx is to be found in his. तो ये पॉलिटिकल फिलोसॉफी का जो सब्सटेंस है कार्ल मार्क्स का, ये कहाँ पर पाए जाते हैं? तो option A the Communist Manifesto, option B the Critique of Political Economy, या फिर option C the Communist Manifesto, the Critique of Political Economy and Das Kapital, या फिर ऑप्शन डी दास कैपिटल। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो बेस्ट ऑप्शन होगा वो है option C the Communist Manifesto, the Critique of Political Economy and Das Kapital, right. अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Philosophy and science have their roots in wonder is upheld by. तो फिलोसॉफी और साइंस का रूट्स ये आश्चर्य है, ये किसने बताया है? तो option A Thomas Aquinas, option B Socrates, या फिर ऑप्शन सी एरिस्टोटल, या फिर ऑप्शन डी डेमोक्रिटस। तो फ्रेंड्स ये एक स्टैटिक क्वेश्चन है, आप लोगों को एज इट इज़ याद रखना होगा। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी एरिस्टोटल, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The highest degree of certainty can be obtained in case of intuitive knowledge. तो इंटुइटिव नॉलेज में हाईएस्ट डिग्री ऑफ सर्टेनिटी को ऑब्टेन किया जा सकता है, ये किसका मत है? तो option A Descartes, option B Spinoza, option C Leibniz, या फिर ऑप्शन डी लॉक। तो फ्रेंड्स ये भी एक स्टैटिक क्वेश्चन है, आप लोगों को एज इट इज़ याद रखना होगा। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो है option D John Locke, right. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Choose the correct answer according to Strawson, the concept of person is. तो स्ट्रॉसन के अकॉर्डिंग ये पर्सन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है? Option A primary, option B secondary, option C logically primitive, या फिर ऑप्शन डी डेरिवेटिव। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी लॉजिकली प्रिमिटिव। आप देखो यहाँ पर, तो देखो Strawson is representing ordinary thought as having the structure of what other have called a dual aspect theory. Persons are things with two aspects, bodily and mental. और देखो he famously describes this as the idea that the concept of a person is a primitive concept, right. तो यहाँ पर प्रिमिटिव कॉन्सेप्ट की बात हो रही है, तो ये लॉजिकल प्रिमिटिव भी होगा। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो आज इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, according to Sri Aurobindo yoga means union with the divine, this union is. तो ऑप्शन ए ट्रांसेंडेंटल, या फिर कॉस्मिक, या फिर इंडिविजुअल, या फिर इन तीनों।
तो friends, according to Shri Aurobindo yoga means union with the divine, और ये यूनियन कौन सा है? ट्रांसेंडेंटल है, कॉस्मिक है और इंडिविजुअल भी है, राइट। तो option D all three together, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है। और बाकी जो क्वेश्चंस रह गए हैं उन सभी को हम लोग नेक्स्ट सेशन में कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो that's all for today session. उम्मीद करूँगा ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप लोगों ने नोट्स भी बना लिया होगा। तो चलिए आप फटाफट से सेशन को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, अपना ध्यान रखिए और जमकर पढ़ाई करिए। जय हिंद।